Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि मैंने आप लोगों से कह रखा था कि मैं अब रेगुलर इंटरवल पे आप लोगों के पास सूक्ष्म शिक्षण की पूरी योजना जितनी भी यहाँ पे कौशल होते हैं वो सारे यहाँ पे कौशल एक एक करके अपलोड करता रहूँगा, जिसकी तरह से आप आज का ये तीसरा वीडियो है यहाँ पे सामाजिक विज्ञान का। पहले मैं आप लोगों को प्रश्नीकरण कौशल, वो सबसे पहले प्रस्तावना कौशल बता चुका हूँ आप लोगों को, उसके बाद व्याख्या कौशल बता चुका हूँ। उसके बाद आज की वीडियो में हम देखेंगे किस कौशल के ऊपर, प्रश्नीकरण कौशल के ऊपर आज की वीडियो होगी। ये तीसरा कौशल है। इसके बाद जितने भी और कौशल हैं सामाजिक अध्ययन के वो मैं अपलोड करूंगा। उसके बाद अन्य विषय पे चलूंगा, उसके भी एक एक करके सारे कौशल की वीडियो आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए, और अगर Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पर नए हैं अभी तक तो नीचे सब्सक्राइब बटन होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ Bell icon यानी कि घंटे के निशान को बटन को दबा लीजिए, जिससे मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करता हूँ आप लोगों की सहायता के लिए, तो उसकी notification आप तक पहुँचती रहे। अब यहाँ पे देख लीजिए, सबसे ऊपर आपको सबसे पहले तो आपको यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना लिखना है, जो ऊपर लिखना है। सबसे पहले आप कौशल के नीचे जो लिखा गया कौशल के आगे प्रश्नीकरण, उसके ऊपर आप सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना लिख सकते हैं। उसके बाद आपको कौशल लिखना है। आज का हमारा कौशल मैं पहले ही बता चुका हूँ, प्रश्नीकरण कौशल है। उसके बाद देख लीजिए हमारी जो आज की ये सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना है वो कक्षा नौ के लिए है, तो यहाँ पे ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। प्रकरण हमारा है इस्लाम धर्म का उदय, और विषय आपको पता है सामाजिक अध्ययन है। दिनांक यहाँ पे लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आपने कौन से कौशल की जो सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना है वो किस दिन पढ़ाई थी। समयावधि है पाँच से सात मिनट। कालांश है प्रथम, यानी कि फर्स्ट पीरियड में ये आप कौशल के बारे में आप बच्चों को बताएंगे। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पे उद्देश्य है। उद्देश्य है आपका, देख लीजिए यहाँ पे मैं थोड़ा जूम बड़ा करके दिखा देता हूँ। उद्देश्य में देख लीजिए चार पॉइंट लिखा गया है। छात्राध्यापक द्वारा कक्षा के समस्त छात्रों को अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित करना। यहाँ पे आप छात्राध्यापक हैं या फिर शिक्षक हैं, तो अगर आप प्रश्न पूछेंगे, प्रश्न ही एक ऐसा तरीका है जिससे बच्चों का पूरा ध्यान क्लास की जो इधर उधर उनका ध्यान भटक रहा है उसको अपनी तरफ आकर्षित करना। अगर आप देखे होंगे कि अगर क्लास में कोई आप अगर शिक्षक शिक्षक की जगह आप विद्यार्थी रह के आप सोचिए, तो अगर कोई शिक्षक यहाँ पे प्रश्न पूछता है अगर आपसे, तो आपका ध्यान कहीं भी हो तुरंत शिक्षक की तरफ पहुँच जाता है कि कहीं वो हमसे प्रश्न ना पूछ ले, इसलिए ध्यान से प्रश्न सुनते हैं। तो यहाँ पे पहले यहाँ पे उद्देश्य का यही मतलब है। दूसरा है छात्रों में उनकी चिंतन एवं विश्लेषणात्मक क्षमता का विकास करना। तीसरा पॉइंट है छात्रों में विषय के प्रति रुचि एवं जिज्ञासा उत्पन्न करना। और चौथा पॉइंट है छात्रों में विभिन्न सूचनाओं को एकत्रित करने और उन्हें प्रयोग में लाने की क्षमता का विकास करना। अब इसके बाद आता है निरीक्षण तालिका, जैसे कि आपको सभी सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना में बनानी होती है। निरीक्षण तालिका में यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे टोटल आपके सात कॉलम बने गए बनाए जाते हैं। पहले क्रम संख्या, कौशल के अवयव, सर्वोत्तम, उत्तम, अच्छा, सामान्य, सामान्य से निम्न।
ठीक, तो यहाँ पे आपको बनाना इस तरीके से, वहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे कौशल के अवयव लिखने हैं आपको। टोटल छः अवयव हैं, प्रश्नों की संरचना, प्रश्नों का केंद्रीकरण, प्रश्नों के मध्य उचित विराम, प्रश्नों का संबंधित शिक्षण बिंदु से संबंध, पांचवा है प्रश्नों का उचित वितरण और छठवां है प्रश्नों का कठिनाई स्तर। यहाँ पे अगर आप ये सारी चीज़ें सही से करते हैं तो आपको सर्वोत्तम मिलेगा, अगर सही से नहीं करते तो सामान्य या फिर सामान्य से निम्न मिलेगा। नीचे आपको लिखना है पर्यवेक्षक टिप्पणी, या कि जो मतलब कि आपकी क्लास को जो मॉनिटर कर रहा होगा, पीछे बैठ के जो शिक्षक मॉनिटर करते हैं वो यहाँ पे अपनी टिप्पणी लिखेंगे और यहाँ पे हस्ताक्षर करेंगे दाहिने तरफ पर्यवेक्षक हस्ताक्षर के नीचे। अब इसके बाद आते हैं यहाँ पे हम अपने प्रश्नीकरण कौशल के ऊपर। यहाँ पे देख लीजिए प्रस्तुतिकरण यहाँ पे इस तरह से बनाना है आपको। यहाँ पे टोटल पाँच कॉलम बनाने हैं आपको, शिक्षण बिंदु, विषय वस्तु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और प्रयोग सहायक सामग्री। यहाँ पे शिक्षण बिंदु में इस्लाम धर्म का उदय है, आपको पता है प्रकरण यही है। विषय वस्तु यहाँ पे इसलिए आपको लिखनी होती है कि अगर आप कोई चीज़ जैसे क्लास में गए कौशल बताने के लिए, प्रश्नीकरण कौशल करने के लिए, तो वहाँ पे तुरंत जाके आप प्रश्न नहीं करने कर सकते, क्योंकि बच्चे उस चीज़ क्या उनको कैसे पता कि आप क्या उनसे प्रश्न करने वाले हैं किस टॉपिक के ऊपर। इसलिए विषय वस्तु में आप उनको एक दो मिनट में शॉर्ट में कोई चीज़ यहाँ पे जो आप टॉपिक जिससे आप प्रश्न पूछना चाहते हैं उससे कोई यहाँ पे प्रश्न यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए, व्याख्या दे दीजिए। उसके बाद यहाँ पे प्रश्नीकरण कौशल अपना शुरू कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले विषय वस्तु देख लेते हैं। यहाँ पे इस्लाम धर्म का उदय था, तो इस्लाम धर्म के प्रवर्तक मोहम्मद साहब थे। संसार उन्हें पैगंबर मोहम्मद के नाम से पुकारा पुकारता है। उनका जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। इनके पिता का नाम अब्दुल्ला और माता का नाम आमना था। 25 वर्ष की आयु में उन्होंने खदीजा नाम की एक विधवा से विवाह किया। 40 वर्ष की आयु में इन्होंने इस्लाम धर्म का प्रचार करना शुरू किया। अपने विरोधियों से बचने के लिए मोहम्मद साहब ने मक्का छोड़कर मदीना प्रस्थान किया। इस्लाम के इतिहास में यह घटना हिजरत के नाम से जानी जाती है। मोहम्मद साहब की मृत्यु बासठ वर्ष की आयु में सन 632 ईस्वी में हुई थी। इनके अनुयायियों ने सारे संसार में इस्लाम धर्म का प्रचार किया। कुछ समय बाद इस्लाम धर्म सुन्नी और शिया नाम के दो संप्रदायों में बट गया। इस प्रकार इस्लाम धर्म का उदय हुआ। अब इतनी चीज़ें बताने में आपको दो मिनट से ज़्यादा नहीं समय लगेगा। उसके बाद आप छात्राध्यापक क्रिया में आप प्रश्न यहाँ पे लिखिए, कम से कम यहाँ पे सात से आठ प्रश्न, आठ प्रश्न तो पूछिए यहाँ पे, और मैक्सिमम आठ दस भी प्रश्न पूछ सकते हैं आप। तो यहाँ पे देख लीजिए, पहला प्रश्न है इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो बच्चे अभी आपने बताया होगा तो उसका उत्तर आराम से दे देंगे, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक मोहम्मद साहब थे। दूसरा है संसार उन्हें किस नाम से पुकारती थी? तो संसार उन्हें पैगंबर मोहम्मद के नाम से पुकारती है। तीसरा प्रश्न है मोहम्मद साहब का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो बच्चे उसका उत्तर देंगे। और ये प्रश्न आप लगातार रैपिड फायर की तरह नहीं पूछेंगे, आप प्रश्न पूछेंगे, बच्चे उसका उत्तर देंगे। थोड़ा सा दो चार दस सेकंड का समय लीजिए, फिर दोबारा आप दूसरा प्रश्न पूछिए। इस तरीके से, ये नहीं कि लगातार आप प्रश्न पूछते रहिए। यहाँ पे मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करनी है।
इसलिए मैं थोड़ा सा तेज़ी से आप लोगों को सारी चीज़ें बता रहा हूँ। तो यहाँ पे तीसरे प्रश्न का उत्तर होगा, बच्चे देंगे मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का में हुआ था। फिर चौथा प्रश्न आप पूछेंगे, मोहम्मद साहब के पिता और माता का नाम क्या था? तो बच्चे बताएंगे मोहम्मद साहब के पिता का नाम अब्दुल्ला व माता का नाम आमना था। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, मोहम्मद साहब ने किससे साथ, किसके साथ विवाह किया? तो मोहम्मद साहब ने विधवा के साथ विवाह किया। अगला प्रश्न है छठवां क्वेश्चन, मक्का से मदीना तक की यात्रा को इतिहास में किस नाम से जाना जाता है? तो बच्चे बता देंगे मक्का से मदीना तक की यात्रा को इतिहास में हिजरत के नाम से जाना जाता है। ठीक, अगला फिर प्रश्न यहाँ पे बनता है सातवां, मोहम्मद साहब की मृत्यु कितने वर्ष की अवस्था में तथा किस सन में हुई थी? तो मोहम्मद साहब की मृत्यु बच्चे बताएंगे, मोहम्मद साहब की मृत्यु बासठ वर्ष की अवस्था में सन छः सौ बत्तीस ईस्वी में हुई थी। उसके बाद लास्ट प्रश्न यहाँ पे आता है आपका आठवां प्रश्न, इस्लाम धर्म किन दो संप्रदायों में बढ़ गया? तो यहाँ पे बच्चे बता देंगे इस्लाम धर्म दो संप्रदायों में बढ़ गया, जिसका नाम है पहला शिया और दूसरा सुन्नी। तो यहाँ पे आपका यहाँ पे आज का प्रश्नीकरण कौशल के ऊपर यहाँ पे वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। आपको मैं एक्सप्लेन करने में यहाँ पे कोशिश की है कि मैंने मैं अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन करूँ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो नीचे लाइक बटन होगा दोस्तों, उस पर लाइक करके जरूर जाइएगा, लाइक बटन जरूर प्रेस करिएगा। और अगर अभी तक Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ Bell icon आएगा, उसको दबा के ऑल notification ऑन कर लीजिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए कोई भी वीडियो यहाँ पे लेसन प्लान से related, C TET, U P TET या फिर सुपर टेट से रिलेटेड कोई वीडियो अपलोड करता हूँ या फिर सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी notification आप तक पहुँच जाए और आप उससे लाभान्वित हो सकें उसको देख के। और अगर अभी तक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किए हैं, अपने BEd, बीटीसी किसी भी आप दोस्त के साथ किसी भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, चाहे फेसबुक ग्रुप है चाहे वो व्हाट्सएप ग्रुप है, उस पर जाके आप नीचे शेयर का बटन होगा उस पर क्लिक करके इस लिंक को शेयर भी कर सकते हैं और उनको बता सकते हैं कि Roshan Ki Class पे आप जाइए और सब्सक्राइब करिए और सारी यहाँ पे जो लेसन प्लान और सूक्ष्म शिक्षण की वीडियो रेगुलर बेसिस पे देखते रहिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।